मैं यति महाराज, आप सभी का मेरे दैनिक यति राशिफल चैनल के इस साल नया 2022 के विशेष वीडियो में हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज मैं आपको इस वीडियो में वृश्चिक राशि के लिए नया साल 2022 का कैसा बीतेगा, इस बारे में संपूर्ण जानकारी दूँगा। लेकिन सबसे पहले मैं आप सभी वृश्चिक राशि वालों को नए साल 2022 की बधाई देता हूँ और ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ कि यह नया साल 2022 का आपके जीवन में उन्नति और तरक्की के साथ साथ खूब खूब खुशियाँ, सुख, धन, वैभव, ऐश्वर्य और आपकी सभी मनोकामना पूर्ति करने वाला हो। यह मेरी आपके लिए हार्दिक शुभकामना है और बधाई है और आशीर्वाद भी है। <clears throat> मेरा यह वीडियो है चंद्र राशि पर आधारित है, इसलिए आपकी जन्म कुंडली में अगर आपकी वृश्चिक राशि हो तो मेरा यह वीडियो आपके लिए है। मैं इस वीडियो में आपके लिए आपके कैरियर, व्यापार, व्यवसाय, धन, परिवार, वैवाहिक जीवन, संतान, भाग्य, स्वास्थ्य, शुभ अशुभ आदि अनेक छोटी बड़ी बातों के बारे में संपूर्ण जानकारी दूँगा। आप अगर वृश्चिक राशि के जातक है तो मेरा वीडियो शुरू से अंत तक बहुत ध्यान से देखें और मेरे बोले हुए हर एक शब्द पर आप जरूर ध्यान देना। और जब आप पूरा वीडियो देख ले और वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो के अंत में आप इसको लाइक जरूर करें। कमेंट बॉक्स में आपकी राशि के स्वामी मंगलदेव के दिन मंगलवार के देवता बजरंगबली जी पूरे साल शुभ फल देते रहे, इसलिए जय बजरंगबली अवश्य लिखे या जय हनुमान अवश्य लिखे। अब बढ़ते हैं आगे और देखते हैं कि इस नए साल में आपके लिए कौन-कौन से बड़े ग्रह अपनी राशि बदलकर किस स्थान से निकलेंगे और किस स्थान में जाएँगे, किस स्थान में आएँगे और किस स्थान में जाएँगे। सबसे पहला राशि परिवर्तन जो है 17 मार्च को राहु और केतु का होगा। अभी वर्ष के शुरुआत में राहु आपके सातवें जीवन साथी स्थान में और केतु आपके राशि में यानी कि लग्न स्थान में गोचर कर रहे होंगे और 17 मार्च को राहु आपके सप्तम जीवन साथी स्थान से निकलकर आपके छठे रोग ऋण और शत्रु स्थान में मंगल की मेष राशि में प्रवेश करेगा और केतु आपकी राशि से निकलकर आपके बारहवें खर्च भाव में शुक्र की तुला राशि में प्रवेश करेगा। इसका आपकी राशि पर क्या असर पड़ेगा, यह जानकारी मैं अलग से वीडियो बनाकर आपको दूँगा। दूसरा राशि परिवर्तन दिनांक 13 अप्रैल 2022 को दोपहर तीन बजकर पैंतालीस मिनट पर गुरु का होगा, जो साल के शुरू में आपके चौथे सुख और माता स्थान में शनि की कुंभ राशि में गोचर कर रहे थे। अब आपके पांचवें संतान और शिक्षा स्थान में अपनी ही मीन राशि में प्रवेश करेंगे। 28 जुलाई 2022 को अपनी मीन राशि में वक्री हो जाएँगे। फिर 23 नवंबर 2022 को अपनी ही राशि में वापस मार्गी हो जाएँगे और साल के अंत तक अपनी राशि में ही गोचर करते रहेंगे।
तीसरा राशि परिवर्तन इस साल आपके लिए उनतीस अप्रैल 2022 को सुबह सात बजकर इक्यावन मिनट पर शनि का होगा। जो साल के शुरू में आपके तीसरे भाई बहन और पराक्रम स्थान में गोचर कर रहे थे, वो उनतीस अप्रैल को राशि परिवर्तन करके आपके चौथे सुख और माता स्थान में अपनी ही कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। चार जून को कुंभ राशि में वक्री होंगे और 12 जुलाई को वक्री अवस्था में पुनः मकर राशि में प्रवेश कर जाएँगे। तेईस अक्टूबर को फिर से मकर राशि में मार्गी हो जाएँगे और अगले साल 17 जनवरी 2023 को पुनः कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। यह तीन बड़े ग्रह इस साल में आपके लिए अपने राशि परिवर्तन करके स्थान बदलेंगे और इनके राशि परिवर्तन करने से आपकी राशि पर इसका क्या असर पड़ेगा, मैं सभी ग्रहों के राशि परिवर्तन का अलग अलग वीडियो बनाकर पोस्ट करूँगा। आप मेरे चैनल से जुड़े रहिए। अब बढ़ते हैं आगे और देखते हैं कि यह नया साल आपके लिए कैसा बीतेगा। तो यह नया साल 2022 का सभी राशि वालों के लिए कैसा बीतेगा, मैंने अलग अलग वीडियो बनाकर मैं बनाया है। मेष राशि से तुला राशि तक का वीडियो मैंने अब तक पोस्ट कर दिया है। यह आपकी राशि वृश्चिक राशि का वीडियो है जो मैं आपको बता रहा हूं। नया साल 2022 का आपके लिए कैसा बीतेगा, तो यह जो नया साल है 2022 का आपके लिए अच्छा बीतेगा। इस साल में आपको काफी कुछ लाभ मिलेगा, आपको आगे बढ़ने के अवसर भी मिलेंगे। इस साल में आप काफी पॉजिटिव रहेंगे और हर बात और हर मुद्दे को गंभीरता से समझकर उसी अनुसार काम करेंगे और निर्णय भी लेंगे। आपके व्यवहार में भी काफी कुछ परिवर्तन आप और आपके जो साथी है या परिवार के लोग हैं वह महसूस करेंगे। आपका व्यापार बिजनेस अच्छा खासा लाभ वाली स्थिति में रहेगा। इस साल व्यापार का विस्तार होगा और आप दूसरे सफल लोगों के साथ में कंपटीशन में खड़े हो सकते हैं। खास करके जब गुरु अप्रैल में राशि परिवर्तन करेंगे तो आपके पंचम भाव में बैठकर पांचवी राशि से आपके नौवें भाग्य स्थान को और सप्तम दृष्टि से ग्यारहवें लाभ स्थान को और नौवीं दृष्टि से लग्न भाव को देखेंगे। तो जहां गुरु बैठे हैं पंचम में वो स्थान और जहां गुरु की दृष्टि पड़ेगी वो तीनों भाव आपके लिए शुभ हो, शुभ है। इसलिए गुरु के राशि परिवर्तन के बाद आपका खास अच्छा समय पक्ष या अच्छा समय शुरू हो जाएगा। और अगर आप नौकरी करते हैं तो मेरा यह मानना है कि इस गुरु के गोचर के दौरान आपका प्रमोशन होना भी लगभग तय जैसा रहेगा और आप अपने कार्यस्थल पर अच्छी खासी अच्छा खासा प्रभाव रखेंगे या रखने में कामयाब रहेंगे। इस जो ये राहु का गोचर है इस साल में आपके अंदर <clears throat> धार्मिक भावना को ज्यादा बढ़ाएगा या आपकी रुचि है वो धार्मिक भावना में अधिक रहेगी। आप विद्यार्थी है तो आपका जो शिक्षा के अंदर पठन पाठन का काम है इस साल में काफी आपकी उसमें भी रुचि रहेगी। धर्म का कोई पाठ है पठन है या धर्म के कारण कामकाज में भी आपकी रुचि ज्यादा रहेगी। इस साल में जो विद्यार्थी है, पढ़ने वाले लोग हैं, उनका रिजल्ट है वह <clears throat> बहुत अच्छा रहेगा। परिवार भाव में जो परिवार स्थान में जो केतु की दृष्टि रहेगी, इसलिए आपको संभल कर रहना है। किसी प्रकार के अहंकार पूर्ण या आडंबर पूर्ण दिखावे से या बचकर भटकना, भावुकता में आकर के कोई ऐसा मतलब काम नहीं करना है जिससे कि परिवार के लोगों को तकलीफ हो जाए। और आपको हमेशा ऐसी कोशिश करनी है कि परिवार की जो आवश्यकताएं हैं आप उसको पूरा कर सके। परिवार की आवश्यकताओं को दबाना, उनका विरोध करना, उनको मना करना, यह सब इस साल में आपके लिए थोड़ा कठिन होगा, करना भी ठीक नहीं होगा। जीवन साथी आपका साथ देगा। पुराने आपसी विवादों का जीवन साथी के साथ में है तो उसका भी अंत इस साल में हो जाएगा। अगर आप अविवाहित है तो शादी साल के शुरू में, मध्य में और अंत में इस पूरे साल में आपके लिए कई योग बनेंगे और आपको इस साल में सुंदर जीवन साथी मिलने के प्रबल योग भी है। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। कुछ मौसमी बीमारियां आपको परेशानी परेशानी में डाल सकती है, लेकिन चिंता जैसी कोई बात नहीं है या ऐसा कोई कारण नहीं बनेगा जो स्वास्थ्य के लिए आपके लिए बहुत ज्यादा चिंता पैदा करे। कुल मिलाकर अगर देखें तो यह जो नया साल है आपके लिए काफी अच्छा बीतने वाला है। अब बढ़ते हैं आगे और देखते हैं कि यह नया साल आपके लिए अलग-अलग क्षेत्रों में किस प्रकार से फल देने वाला रहेगा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे एक छोटा सा अनुरोध करना चाहता हूं कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसको सबसे पहले सब्सक्राइब करें और फिर घंटे के बटन को भी दबाएं, ताकि जैसे ही मेरा कोई नया वीडियो पोस्ट होता है तो आपको तुरंत सूचना मिल जाए और आप उसको सबसे पहले देख सकें। इसके अलावा अगर आप मेरे से फोन पर संपर्क करना चाहते हैं तो केवल रविवार के दिन दिन में 10 बजे से 11 बजे के बीच में नंबर आप स्क्रीन पर देख रहे हैं nine four six two five seven five two nine one. इस नंबर पर केवल आप रविवार को दिन में 10 बजे से 11 बजे के बीच में ही मेरे को फोन कर सकते हैं। बाकी सप्ताह में मैं व्यस्त रहता हूं, इसलिए कृपया आप मेरे को फोन ना करें, मैं आपसे बातचीत नहीं कर पाऊंगा। मेरा जो व्हाट्सएप में भी एक है राशिफल का ग्रुप बनाया हुआ है, दैनिक यति राशिफल उसका नाम है। मैं वहां पर डे रोजाना का जो है लिखित में राशिफल पोस्ट करता हूं और भी ज्योतिषीय पोस्ट करता हूं। अगर आपको मेरे व्हाट्सएप के ग्रुप से जुड़ना है तो उसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दिया है, आप उस लिंक से मेरे व्हाट्सएप के ग्रुप में भी जुड़ सकते हैं। इसके अलावा थोड़ी थोड़ी देर में ऊपर मेरे जो है वह कॉर्नर में मेरे वीडियो के कुछ लिंक आपको थोड़ी थोड़ी देर में दिखाई दे रहे हैं। आप अगर चाहें तो अपनी राशि का वीडियो नए साल का उस लिंक पर क्लिक करके देख सकते हैं। अब बढ़ते हैं आगे और देखते हैं कि नया साल 2022 का आपके लिए कैसा बीतेगा और देखते हैं कि अलग-अलग क्षेत्रों में आपका नया साल 2022 का कैसा बीतेगा। इस में सबसे पहले देखते हैं कि नए साल 2022 में आपका जो कैरियर है वह कैसा रहेगा।
जहाँ तक बात करें कैरियर की, नए साल 2022 में तो आपके कैरियर के लिए यह 2022 का नया साल उत्तम है और कई प्रकार से शुभ फल देने वाला रहेगा। इस साल में आप अपने आप को कुछ, काफ़ी कुछ परिस्थितियों के अनुसार ढालकर अपने को बेहतर बनाए रखेंगे और आपकी आय प्राप्ति का जो भी माध्यम हो, वहाँ आप पूरे जोश और उत्साह के साथ में काम करेंगे। अगर आप नौकरी करते हैं तो पहला भाग जो साल का रहेगा, वह साधारण जैसा रहेगा, जो जैसा चल रहा है वैसा ही चलता रहेगा। और अप्रैल में गुरु के राशि परिवर्तन के बाद में आपके काम में तेज़ी आएगी और आप काफ़ी अच्छा प्रदर्शन करके सबकी शाबाशी हासिल करेंगे। इस साल में आप अगर अपनी नौकरी बदलना चाहे या स्थान परिवर्तन करना चाहे तो साल का मध्य भाग आपके लिए सर्वथा उपयुक्त रहेगा। आपके छठे घर में राहु के जाने से आपको कुछ कुछ शत्रुओं का सामना भी करना पड़ेगा। हालाँकि आपका आत्मविश्वास बढ़ा रहेगा, इसलिए आप उनका दमन करते हुए आगे बढ़ते रहेंगे। केतु आपके अनावश्यक खर्चों को खूब बढ़ाएगा, जैसे कि नशे की लत लग लग सकती है या आपका जो नशा करने की आदत है उसमें और बढ़ोतरी हो सकती है, या फिर आपको लॉटरी, सट्टा, जुआ आदि खेलने की लत लग सकती है, या कहीं आप ऐसा पैसा लगा सकते हैं <clears throat> या लगाने को आपको ये राहु ऐसा प्रेरित करेगा जहाँ आप नया कोई इन्वेस्ट बिना सोचे समझे करें और आपका जो पैसा है वह फंस जाए या उसमें जो है हानि में चला जाए। यह ऐसा योग इसलिए बनेगा। आपके इस साल में कहीं भी नया इन्वेस्ट करना है तो सोच समझकर अपनी रिस्क पर ही करना रहेगा ठीक। अगर बिना सोचे समझे अगर कहीं इन्वेस्ट किया तो आपके पास में आया हुआ पैसा भी फिर से हाथ से निकल जाएगा। नया व्यापार करना मध्य साल में अच्छा और लाभदायक रहेगा। अगर आप पैसे से डॉक्टर है, वकील है, इंजीनियर है या कोई ऐसे ही किसी हुनर से जुड़े हैं तो आपको इस साल में पुरस्कृत भी किया जा सकता है। सेना, पुलिस, प्रशासनिक सेवा में है तो पदोन्नति के साथ में आपको पुरस्कृत किया जाए, किया जा सकता है या ऐसा कोई योग बनता है आपके इस साल के अंदर। कुल मिलाकर अगर देखें तो आपके लिए कैरियर के मामले में यह साल जो है बहुत अच्छा बीतने वाला है। अब देखते हैं व्यापार और नौकरी में आपका यह साल कैसा बीतेगा। इस साल में आपके लिए अनेक अच्छे और लाभदायक अवसर मिलने वाले हैं। सब दिन एक जैसे नहीं होते, आपको इस साल में देखने को यह मिलेगा। नया साल 2022 का आपके जीवन में लाभ कमाने और आपके व्यापार को बढ़ाने के लिए एक सुनहरा अवसर बनकर <clears throat> बढ़ाने में सुनहरा अवसर जैसा साबित होगा। आपका व्यापार साल के शुरू में धीमी गति से चलेगा, लेकिन अप्रैल के बाद में उसमें तेज़ी आएगी और गति पकड़ेगा, फिर लाभ मिलने लगेगा। अगर आप अपनी राशि के अनुसार व्यापार या नौकरी में हैं तो अधिक लाभ की आशा इस साल में आप कर सकते हैं। जैसे कि बिजली के सामान की दुकान करते हैं या कोई बिजली के सामान का उत्पादन करते हैं, <clears throat> शस्त्र बेचने का काम करते हैं, होटल का काम करते हैं, सोशल सर्विस में है, फिजिक्स है, गणित है, अकाउंट्स है, गणित है, किसी प्रकार भी आप किसी प्रकार की इंडस्ट्री के संबंध में है या आर्किटेक्चर है, मैकेनिक है, पत्रकारिता के क्षेत्र में है, राजनीति में है, तो आपको इस साल में बहुत अच्छी खासी सफलता और खूब मिलेगी सफलता। अगर आप पुलिस, सेना, जासूसी, प्रशासनिक सेवा में हैं या वकालत करते हैं तो इस साल में आपको अच्छा लाभ <clears throat> मिलेगा और आपको प्रतिष्ठा भी मिलेगी। खास करके जो इस राशि के फिजिशियन है या सर्जन है, उनका काम तेजी से आगे बढ़ेगा और लाभ मिलेगा। इस साल में आप कोई भी काम करें तो अपने दिमाग से करें और पूरे लगन और उत्साह के साथ करें। यह नया साल आपके लिए अंत में बहुत कुछ प्रदान करके जाने वाला रहेगा। अब देखते हैं कि इस साल में आपकी आर्थिक स्थिति किस प्रकार से रहेगी। तो यह नया साल 2022 का आपके लिए लाभ अधिक कमाने का रहेगा और खर्च भाव में केतु आपको खर्च के खर्च भी अधिक करवाएगा। लेकिन अगर आपने ये खर्च अपने भौतिक सुख सुविधाएँ बढ़ाने के लिए किया तो वह काम आ जाएगा, लेकिन अगर कहीं बिना सोचे समझे इन्वेस्ट कर दिया लाभ कमाने के लिए तो लाभ मिलना तो दूर, अपनी मूल रकम को भी आप बचा नहीं पाएँगे, ऐसा गोचर रहेगा। ऐसा <clears throat> कहीं ऐसा ना हो जाए कि आपकी एक गलती <clears throat> आपके सभी लाभ को हानि में बदल दे, इसलिए आप समझदारी दिखाएँ और साल के पहले छह महीने में कोई बड़ा निवेश न करें। इन पहले छह महीनों में आप अपने आय के लिए कोई नया रास्ता खोजें और फिर उसमें इन्वेस्ट करें। इस साल आपको गुरु ग्रह की पूरी कृपा मिलेगी, उनका लाभ आपको उठाना है, न कि राहु के स्वप्निल लाभ के पीछे भागकर अपने लाभ को ऐसे ही खर्च या कहीं इन्वेस्ट करके खोना है। गुरु आपको व्यापार में विस्तार, नौकरी में पदोन्नति और चल संपत्ति में विस्तार करेगा। इसको समझकर धैर्य और बुद्धिमानी से काम करेंगे तो आपकी आर्थिक स्थिति दिन ब दिन सुधरती रहेगी और यह नया साल आर्थिक स्थिति के लिए आपके लिए शुभ बीतने वाला है। <clears throat> अब देखते हैं कि नए साल 2022 में आपकी संपत्ति के लिए कैसा बीतेगा। नया साल 2022 में आपका पहला छह माही समय अपनी संपत्ति में बढ़ोतरी का रहेगा। ऐसे तो पूरा साल ही आपके लिए संपत्ति के मामले में शानदार रहने वाला है, लेकिन साल के शुरू में आपके खर्च संपत्ति पर होने के प्रबल योग रहेंगे। खास करके भूमि, भवन, वाहन आदि पर खर्च होगा। आप अगर किराए के मकान में हैं तो इस साल में आशा रखें कि आपका अपना मकान भी हो जाएगा। यहाँ एक बात मैं अवश्य कहूँगा कि आपकी राशि का जो स्वामी है, आपकी जन्म कुंडली में आपका अच्छा फल दे रहा है, तो निश्चित ही साल के अंत में जब मंगल का राशि परिवर्तन होगा, उस समय आप अपने मकान में रहने को जा सकेंगे।
वैसे खर्च की बात हो तो केवल संपत्ति पर ही खर्च नहीं होगा, बल्कि परिवार के किसी सदस्य की सेहत को सुधारने के लिए भी खर्च हो सकता है या शादी आदि में भी खर्च हो सकता है। मगर ध्यान यह रखना कि शान शौकत और दिखावे में कर्ज लेकर खर्च न करना पड़े। जितना आपके पास में है उसमें से ही बचत करके खर्च करना है। वैसे आपको इस साल में भूमि भवन आदि से लाभ मिलेगा। साल के शुरू में गुरु आपके चौथे स्थान में बैठकर भौतिक सुखों में बढ़ोतरी करेगा और सप्तम दृष्टि से कर्म भाव को देखेंगे तो काम में भी आपके तेजी और लाभ दोनों आपके लिए अच्छे रहने वाले हैं। कुल मिलाकर बुध, गुरु, शुक्र और शनि इन चारों ग्रहों की अनुकूलता और इसका लाभ इस साल में आपको मिलेगा और यह साल आपके संपत्ति के लिए अच्छा बीतने वाला है। अब देखते हैं कि नए साल 2022 में आपके परिवार के लिए कैसा बीतने वाला है। तो नया साल 2022 का आपके परिवार के लिए मध्यम रहेगा, क्योंकि छठे रोग ऋण शत्रु स्थान में राहु का गोचर रहेगा और उसकी दृष्टि आपके दूसरे धन और कुटुंब स्थान पर भी रहेगी। इसलिए आपको हमेशा अपने परिवार में सभी सदस्यों का सम्मान करना है और उनकी भावनाओं को ठेस पहुंचाए बिना आगे भी बढ़ना है। खास करके आपको अपने माता पिता का आदर करना है, सम्मान करना है। इन दोनों स्थानों पर भी राहु और केतु की दृष्टि रहने वाली है। इसलिए अगर आपके माता पिता आपको किसी बात पर रोके टोके तो उन आपको उनकी बात का बुरा नहीं मानना है। ये दोनों ग्रह अलगाव पसंद करने वाले होते हैं, स्वभाव के होते हैं। इसलिए कहीं ऐसा ना हो जाए कि आप उनको छोड़कर अपना नया आशियाना बसा ले। ऐसा करने से पहले अपने परिवार के बारे में जरूर सोचना। इस साल आपके परिवार में युवा सदस्यों के शादी होने के योग लगभग लगभग पूरे साल में बने रहेंगे। संतान सुख या कोई खुशखबरी मिलने के योग है। परिवार में सामूहिक रूप से रहने के लाभ जो है आपको साल के अंत में मिलने वाले हैं। इस साल में आप जितना सामूहिक रूप से संयुक्त परिवार में रहेंगे उसका लाभ आपको साल के अंत में जरूर मिलेगा। इस साल में आपको अपने माता पिता दोनों की सेहत का भी ध्यान रखना पड़ेगा। कुल मिलाकर परिवार के लिए एकता का संदेश लेकर यह साल आपके लिए है। अगर आपने संयुक्त परिवार में रहना या माता पिता के साथ रहना स्वीकार <clears throat> किया और खुशी खुशी रहे तो यह साल बहुत अच्छा शानदार बीतने वाला है। अब देखते हैं <clears throat> कि वैवाहिक सुख और प्रेम में यह नया साल आपके लिए कैसा है कि आपको दाम्पत्य सुख कितना मिलेगा। यह नया साल आपके वैवाहिक सुख और प्रेम के लिए पूरा साल तो अच्छा नहीं कहा जा सकता, लेकिन साल के अंतिम महीनों में आपका वैवाहिक जीवन बहुत सुखद और प्यार, प्रेम प्यार से भरा रहेगा। इस साल में आपके दाम्पत्य सुख में उतार चढ़ाव देखने को मिलेगा। राहु का छठे भाव में गोचर आपके लिए पति पत्नी के बीच में कुछ शंकाएँ और कुछ गलत फहमियां पैदा करने वाला रहेगा।
आपको अपने जीवन साथी पर कभी कभी शंका होने लगेगी <clears throat> कि वो आपके प्रति वफादार नहीं है। हालाँकि ऐसा कुछ नहीं होगा और आपकी शंका बाद में निर्मूल साबित हो जाएगी। लेकिन एक बार तो विवाद का कारण या कलेश का कारण ऐसी शंका बन ही जाएगी। ऐसी कोई शंका हो अगर तो उसको आप मन से निकाल दें। अगर आप विवाहित है तो इस साल के मध्य में आप आपका दाम्पत्य जीवन सुखद और ऐश्वर्यपूर्ण बीतेगा। आप दोनों इस साल में कहीं नदी या झील किनारे स्टेशन या <clears throat> नदी झील किनारे जैसे स्टेशन कहीं घूमने या कोई किसी खास पर्यटन स्थल पर घूमने साथ में जाएँगे या जा सकते हैं। अगर आप अविवाहित हैं तो पूरे साल में अधिकतर समय शादी का योग बना रहेगा। लेकिन अगर आप किसी से प्रेम करते हैं तो सावधान रहे। राहु आपके गुप्त प्रेम का भंडाफोड़ कर सकता है और आप दोनों को मुसीबत में डाल सकता है। इस साल आपके संतान के लिए भी अच्छा नहीं है। जो युवा दंपति है, उनको साल के शुरू में यह या फिर <clears throat> नवंबर दिसंबर में संतान का सुख प्राप्त होगा। एक और खास बात कि जिन विवाहितों के जीवन में पहले से कलेश है या मतभेद की वजह से अलग अलग आप रह रहे हो तो यह फरवरी महीना जो है आप दोनों के लिए फिर से समझौता करके आपस में मिल बैठकर समस्या का निवारण करने के लिए बहुत बेहतर समय रहेगा। इस साल आपको आपस में काफ़ी प्रेम और प्यार और विश्वास बनाए रखने की ज़रूरत है और कोई शंका अपने मन में अपने जीवन साथी के प्रति न आने दे, वरना एक चिंगारी बहुत कुछ जला सकती है। कुल मिलाकर अगर देखें तो दाम्पत्य सुख के लिए यह साल आप बिना शंका किए, बिना ए, कि अपने जीवन साथी की भावनाओं को आहत किए अगर रहेंगे तो आपका अच्छा बीतेगा। और अगर आपने अपने जीवन साथी के किसी व्यवहार पर या किसी कारण से शंका की तो फिर इसमें कलेश आपका बढ़ सकता है। अब देखते हैं कि स्वास्थ्य के मामले में संतान के मामले में आपका जो है साल कैसा बीतेगा। इस साल में आपका संतान पक्ष भी काफ़ी अच्छा और ठीक ठाक जैसा रहेगा। आपको अपनी संतान की चिंता रहेगी, उनका भविष्य कैसे सुधारा जा सकता है और दूसरी तरफ़ आप शिक्षा या नौकरी या व्यापार के लिए अपने से दूर जाने की तैयारी भी <clears throat> जाने के लिए, जाने देने के लिए तैयार भी नहीं रहेंगे। मतलब आपकी अगर संतान कहीं पढ़ने के लिए बाहर जाना चाहती है तो आपकी इच्छा नहीं रहेगी कि वह आपसे दूर जाए। आपकी इच्छा रहेगी कि आपके बच्चे हमेशा आपके पास ही रहे, कहीं दूर न जाए। वैसे इस साल में आपके बच्चे अपने क्षेत्र में काफ़ी अच्छा प्रदर्शन करेंगे। आप अपने बच्चों की मेहनत पर गर्व भी कर सकते हैं। शादी लायक बच्चे हैं तो साल के शुरू में ही आपके प्रयास सफल होंगे, उनकी शादी हो जाएगी। इस साल में आपके बच्चे अपने खुद की संपत्ति बढ़ाने में सफल रहेंगे। युवा और नवविवाहित है तो आप इस साल में दादा दादी बनने के लिए तैयार रहे और अगर आपके बच्चे पढ़ते हैं तो इस साल में अच्छा प्रदर्शन करेंगे और सफल भी हो जाएँगे। कुल मिलाकर संतान के लिए यह साल आपका काफ़ी बेहतर और अच्छा बीतने वाला है। अब बात करते हैं स्वास्थ्य की। <clears throat> नए साल 2000 में आपका स्वास्थ्य वैसे तो काफी अच्छा रहेगा, लेकिन समय समय पर जो परिस्थितियां बनेगी उस कारण से आपके स्वभाव में इस साल में काफी बदलाव देखने को मिलेगा। आपके व्यवहार में भी काफी बदलाव आप खुद महसूस करेंगे। एक तो आप अपनी गलती मानेंगे नहीं तो माहौल में टकराहट और उत्तेजना बढ़ेगी। ऐसे माहौल से आपको दूर रहना है। और दूसरी बात, हर छोटी बड़ी बात में आपको गुस्सा करने से बचना पड़ेगा। इस साल में गुस्सा आपके लिए हानिकारक रहने वाला है। अगर गुस्सा करेंगे तो ब्लड प्रेशर या ब्लड से संबंधित परेशानी, आमाशय की परेशानी, फोड़ा है, भगंदर है, नासूर है, पित्त है, हैजा है जैसे रोग आपको इस साल में परेशान बढ़ा सकते हैं। इस साल में आपके जीवन साथी या परिवार में भी किसी की सेहत आपके लिए परेशानी का कारण और खर्च का कारण बनेगी। इस साल में ऐसा योग बन रहा है। अब मैं आपको वृश्चिक राशि की महिलाओं के लिए कुछ बातें बताना चाहता हूं। तो जो वृश्चिक राशि की महिलाएं हैं, माताएं हैं, बहनें हैं, वह जरूर ध्यान से सुने। 2022 का <clears throat> साल उनके लिए कैसा बीतेगा। नया साल 2022 का पिछले साल के मुकाबले आपका काफी काफी अच्छा बीतेगा। खास करके आपके राशि में केतु के गोचर के कारण आपको काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ा होगा, लेकिन अब मार्च में केतु के राशि से निकल जाने के बाद में आप काफी राहत भी महसूस करेगी। लेकिन राहु के इस साल के गोचर के कारण अभी भी आपके दाम्पत्य जीवन में कुछ समस्याएं बनी रहेगी। शनि के राशि परिवर्तन करने के बाद आपको शनि की छोटी ढाई साल की पनौती भी शुरू हो जाएगी। राहु के गोचर के कारण आपका जीवन साथी आप पर बार बार गुस्सा कर सकता है और कोई ना कोई शंका भी आप आपके मन में उठ सकती है। और लेकिन मैं यहाँ पर एक बात पहले बता देना चाहता हूँ कि ऐसा कोई भी शंका आप अपने पति पर ना करें। आपका पति बेकसूर होगा। आपके मन की जो शंका होगी पति के प्रति वह बेकार की, बिना आधार की और निर्मूल या मण मन मन घटंती साबित होगी। इस साल में आपका पारिवारिक जीवन अच्छा रहेगा। आपके भाई बहन आपको साथ देंगे। माता पिता की सेहत पर ध्यान रखना होगा आपको। आपके भाई बहनों की तरक्की और उन्नति होगी। अगर आप विवाहित हैं और आपके बच्चे बड़े हैं तो इस साल में वो शिक्षा के क्षेत्र में काफी अच्छा प्रदर्शन करेंगे और इस साल में विवाह योग्य संतान के विवाह होने का भी प्रबल योग रहेगा। आपको इस साल में आर्थिक परेशानी का सामना कम करना पड़ेगा। इस साल में आपको अपने बचत में बढ़ोतरी करना है तो साल के शुरू से यह प्रयास आपको तेज करने पड़ेंगे। इसका लाभ आपको साल के मध्य से मिलना शुरू हो जाएगा। गुरु का पंचम स्थान में, संतान स्थान में गोचर आपके लिए वरदान साबित होगा। प्रेम प्यार में सफलता मिलेगी, लेकिन साल के पहले चार महीने आपको काफी सावधान रहने की सलाह है।
आप अगर व्यापार करती है तो व्यापार में लाभ होगा और धन की स्थिति भी आपकी काफी मजबूत होगी। दूर के रिश्तेदारों से इस साल में किसी शादी समारोह आदि में आपका मिलना होगा और आपको भी कहीं दूर की यात्रा करने का मौका मिलेगा। नौकरी में प्रमोशन मिलेगा तो आपका ट्रांसफर भी इस साल में होने के योग बनेंगे। आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। खान पान पर ध्यान देने की जरूरत है। ज्यादा गर्म और तीखी मिर्च मसाले वाली वस्तु कम खाएं। खास करके सड़क पर रेडी रेडी या थड़ी गाड़ी में ये जो खाना बिकता है या कुछ फास्ट फूड आदि जैसा बिकता है, ऐसे गोलगप्पे हैं या अन्य सामान इस प्रकार के होते हैं, आप खाएं लेकिन कम खाएं, ज्यादा ना खाएं। युवा दंपति को इस साल में संतान योग प्रबल है और इस साल में खास बात यह है कि आप काफी धार्मिक भावनाओं से भरी और आस्था से भरी हुई रहेगी। कुंडली में अगर मंगल की स्थिति अनुकूल और अच्छी नहीं है तो कुंडली किसी विद्वान ज्योतिषी को आप बताएं और उनसे उपाय पूछें। कुल मिलाकर यह 2022 का साल वृश्चिक राशि की महिलाओं के लिए काफी संतोषप्रद और उत्तम प्रकार से बीतेगा। अब मैं आपको कुछ नए साल के लिए खास बातें जो अच्छी है, शुभ है या करने योग्य है, मैं आपको बता रहा हूं। आप इसका बिल्कुल ध्यान से देखें और आप अगर ऐसा करेंगे तो इसका आपको लाभ भी मिलेगा। आपकी राशि का स्वामी मंगल है, रंग लाल है और दिन मंगलवार है। हनुमान जी को मंगलवार का देवता माना जाता है, इसलिए हनुमान जी की सेवा, पूजा, आरती और हनुमान चालीसा इस साल में करना आपके लिए शुभ रहेगा। अपने भाई और बड़ों का सम्मान करें, उनसे अच्छे रिश्ते रखें, उन पर गुस्सा न करें या किसी पर भी गुस्सा न करें। गुस्सा आना ही मंगल को खराब करेगा। जब भी घर पर कोई मेहमान आए तो उनको मिठाई अवश्य खिलाएं। जन्मदिन के दिन तेल में पके हुए पकवान जैसे पूड़ी है, समोसा है, कचौड़ी है, बड़े हैं, पकौड़े हैं आदि बांटे। परिवार की या कहीं की हो, कोई भी विधवा स्त्री हो <clears throat> या विडो स्त्री हो, उसकी आप जहां देखें कहीं तो उनकी मदद अवश्य करें। बिस्तर पर लाल और गुलाबी रंग की चादर बिछाएं, फिर सोएं। इस साल में आप लाल, आपके लिए लाल, गुलाबी, हरा, पीला रंग शुभ रहेगा। गुरुवार और रविवार का दिन भी अच्छा रहेगा, लेकिन मंगलवार आपके लिए हमेशा अच्छा रहेगा। कुंडली में मंगल की स्थिति के अनुसार और दशा महादशा के अनुसार आप मूंगा या कोई और नग पहन सकते हैं। इसके लिए आप अपनी कुंडली किसी विद्वान ज्योतिषी को बताकर पता करें कि आपको कौन सा नग पहनना है, कब पहनना है, कितने रत्ती का पहनना है और उससे आपको क्या लाभ होगा। दक्षिण दिशा आपके लिए इस साल में शुभ रहेगी। लाल, गुलाबी, पीले रंग के जो कपड़े हैं वह आप अगर पहनेंगे तो इसका प्रभाव अधिक पड़ेगा। घर के बाहर काम पर आप जब भी निकले या कहीं यात्रा पर आप निकले तो घर से गुड़ खाकर निकलेंगे तो आपका काम सफल होगा, यात्रा सफल होगी। आपके लिए वृषभ राशि, तुला राशि ठीक नहीं है, लेकिन मिथुन राशि वालों से मित्रता या रिश्ता आप बिल्कुल कम या सीमित रखें।
कर्क, सिंह, कन्या और मीन राशि आपके लिए शुभ और लाभ देने वाली रहेगी। इनसे आप मित्रता कर सकते हैं, लेकिन शादी किस राशि वाले से शुभ रहेगी यह आप ज्योतिषी से पूछकर रिश्ता करेंगे, कुंडली मिलान करके रिश्ता करेंगे, दोनों लड़के लड़की की कुंडली को दिखाएंगे, मिलान करवाएंगे और फिर आप शादी करेंगे तो आपका वैवाहिक जीवन बहुत सुखद और अच्छा बीतेगा। आपकी कुंडली में मंगल या शनि खराब हो तो इस साल में मंगल के और शनि के आप जाप करवाकर शांति करवा लें। मंगल का एक स्वास्तिक पंद्रिया यंत्र सिद्ध करवाकर अपने घर में और अपने आय प्राप्ति के स्थान पर भी उसको स्थापित करें और मंगल के उनके जो ग्रह के मंत्र है उनकी माला रोजाना एक करेंगे, इसका लाभ आपको मिलेगा। मंगलवार को एक चम्मच नमक जो है वह सवेरे बहते हुए पानी में आप डाल डालते रहेंगे मंगलवार मंगलवार को, तो यह हमेशा आपके लिए शुभ फल देने वाला रहेगा। यह था आज के वीडियो में आपकी वृश्चिक राशि के लिए नए साल 2022 का संपूर्ण वार्षिक राशिफल। अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो लाइक करें और नीचे कमेंट बॉक्स में जय बजरंगबली या जय हनुमान जरूर लिखें। अभी तक मैंने <clears throat> आठ वीडियो पोस्ट कर दिया है। मेष, वृषभ, मिथुन, कर्क, सिंह, कन्या, तुला और आज वृश्चिक राशि का वीडियो पोस्ट किया है। अगला वीडियो धनु राशि का मैं कल परसों में पोस्ट कर दूंगा और जो यह धनु राशि का है पूरे वार्षिक वार्षिक राशिफल होगा। तो अगले धनु राशि के वीडियो में आपसे फिर मिलते हैं, तब तक जय जिनेंद्र।